हेलो दोस्तों, welcome to Futurecop IAS. दोस्तों लास्ट वीडियो के अंदर एटीट्यूड के बारे में देखा, उसमें थोड़ी वॉइस की प्रॉब्लम आ रही है, थोड़ा नॉइस जो है बैकग्राउंड के अंदर में काफ़ी ज़्यादा आ रही है, तो उसका थोड़ा मैनेज कर लेना। वैसे 23 मिनट की वीडियो है, आवाज़ वगैरह वैसे क्लियर सुनाई दे जाती है, लेकिन साथ में थोड़ी नॉइस है तो थोड़ा उसको मैनेज कर लेना। और ये वाली वीडियो इसकी तो आवाज़ अच्छी आएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एटीट्यूड के बारे में देखा हमने कि कोई सेटल्ड वे ऑफ थिंकिंग है किसी चीज़ के बारे में, कोई सेटल्ड वे ऑफ थिंकिंग के अंदर हम देखेंगे। फिर हमने देखा वैल्यूज़ और एटीट्यूड और हमारा बिहेवियर, उन तीनों के बीच में क्या रिलेशनशिप है। अब देखेंगे स्ट्रक्चर ऑफ एटीट्यूड। एटीट्यूड किन चीज़ों से मिलकर बना हुआ है, फंक्शन क्या है, डिफरेंट टाइप ऑफ एटीट्यूड क्या होते हैं। तो स्ट्रक्चर ऑफ एटीट्यूड की बात करेंगे तो इसमें तीन कंपोनेंट होंगे। एटीट्यूड क्या होगा हमारे ब्रेन के अंदर में, हम कैसे सोचेंगे, फील करेंगे या एक्ट करने की कोशिश करेंगे। तो उसको हमने डिवाइड कर दिया कि एटीट्यूड के अंदर क्या-क्या चीज़ें आ सकती हैं। एटीट्यूड में आएंगी मेनली तीन चीज़ें, एक आएगी कॉग्निटिव और बिलीफ। आप क्या बिलीव करोगे किसी चीज़ के बारे में, तो इसमें आएगा it is our thoughts, belief and ideas regarding an attitude object. Object कुछ भी हो सकता है, स्टेट हो सकता है, इंडिविजुअल हो सकता है, कोई वस्तु हो सकती है जिसके बारे में हम देख रहे हैं, रिलीजन हो सकता है, कोई आइडिया हो सकता है। उसके बारे में आप क्या बिलीफ होगा आपका, पहले से आप क्या सोच रहे होंगे, उसको बोलेंगे हम कॉग्निटिव कंपोनेंट ऑफ एटीट्यूड। जैसे अगर कोई हमारा एटीट्यूड इस टाइप से हो सकता है कि वेलफेयर जो रेसिपेंट होते हैं, मतलब जिनको वेलफेयर सर्विसेज मिलती हैं, वो लेजी पीपल होते हैं, वो लेजी होते हैं और वो वेलफेयर सर्विसेज का दुरुपयोग करते हैं। तो ये एक हमारा बिलीफ हो सकता है उनके प्रति में, मतलब हम उनके बारे में सोच रहे हैं, ये हमारा एक एटीट्यूड का कंपोनेंट हुआ। दूसरा क्या हो सकता है, अफेक्टिव और emotion. It is a positive और नेगेटिव फीलिंग और इमोशन अबाउट एटीट्यूड ऑब्जेक्ट। तो आपने क्या किया, वेलफेयर पीपल जो होते हैं वो लेजी होते हैं, तो आपका ये बिलीफ आता है एटीट्यूड के अंदर फर्स्ट कंपोनेंट। दूसरे में आप क्या सोच सकते हो, जब आप ये बिलीव करते हो कि एटीट्यूड पीपल लेजी, लेजी होंगे तो आप उनके प्रति पॉजिटिव या नेगेटिव फीलिंग लेके आ सकते हो। जैसे आप सोच सकते हो कि उनको जो है वो लेजी होते हैं, लेकिन बेचारे उनकी क्या गलती है, उनको तो सिखाना पड़ेगा कि कौन सी चीज़ों को, उनको एजुकेशन देनी पड़ेगी ताकि उनको भी समझ आए कि ये गलत बात है और आपको किस तरीके से अपनी लाइफ को बेटर बना सकते हो ताकि आपको वेलफेयर की आवश्यकता ना पड़े। तो आपका एटीट्यूड उनके प्रति पॉजिटिव हो सकता है या नेगेटिव हो सकता है। आप हेट निकाल सकते हो उनके प्रति कि हेटिंग एटीट्यूड आपके दिमाग के अंदर में एटीट्यूड क्रिएट होगा। तो फर्स्ट कंपोनेंट में आप उनके बारे में बिलीफ, कोई बिलीफ सिस्टम बनाओगे, कोई थॉट लेके आओगे। सेकंड में जो आपने थॉट लेके आए आप उसके प्रति में इमोशन जनरेट होगा, पॉजिटिव या नेगेटिव। फियर हो सकता है, सिंपैथी हो सकती है, हेट हो सकता है, लव हो सकता है। थर्ड में क्या होगा, एक बिहेवियर, बिहेवियरल एक्शन टेंडेंसी। यहाँ पे वर्ड हुआ है टेंडेंसी, मतलब बिहेवियर यहाँ पे यूज़ हुआ है, तो बिहेवियर और एटीट्यूड में डिफरेंस है। एटीट्यूड दिमाग की बात की जा रही है, बिहेवियर आपने एक्शन लेके आना है। तो एटीट्यूड के अंदर में हमारा एक्शन इन्वॉल्व नहीं है, लेकिन एक्शन की टेंडेंसी, मतलब अगर इस टाइप का आपका एटीट्यूड बनता है तो उसमें क्या टेंडेंसी, आप कैसे एक्ट करोगे उनके प्रति में, क्या एक्शन लोगे। अगर आपके दिल में हेट पैदा होती है उनके प्रति तो आप क्या करोगे उनके प्रति में, क्या आप प्रोटेस्ट करोगे उसके प्रति में या आप जाके गोली मार दोगे उनको, किस टाइप की टेंडेंसी होगी। मतलब अभी आपने गोली नहीं मारी उनको, बट आप सोच रहे हो कि मैं क्या एक्शन लूँगा या लूँगी। तो बिहेवियर और action tendency, it is tendency और disposition to act in a certain way toward something.
ये मतलब एक तरीके से आपकी इंटरनल फीलिंग होगी कि किस तरीके से आप एक्ट करने वाले हो। हो सकता है कि आप जो है समाज के डर से वैसे एक्ट ना करो, ये तो सिर्फ आपका एटीट्यूड है। जैसे हमने देखा एटीट्यूड और जो हमारा बिहेवियर है उसमें डिफरेंस होता है, तो आप जो हो एक्ट किसी भी तरीके से कर सकते हो, डिफरेंट भी हो सकता है, बट चांसेस ज़्यादा होंगे कि आपका एटीट्यूड जो आपका बिहेवियर होगा वो एटीट्यूड से मिलता जुलता होगा। तो तीन कंपोनेंट, कॉग्निटिव बिलीफ, कैसा बिलीव करोगे आप किसी पर्टिकुलर चीज़ के बारे में, फिर जो बिलीव करोगे उसके प्रति आप फीलिंग जनरेट करोगे, फिर कोई बिहेवियरल टेंडेंसी आप कैसे एक्ट करोगे वो आपको एटीट्यूड का कंपोनेंट आएगा। एंड इसमें टेंडेंसी टू एक्ट होती है, कोई एक्चुअल एक्शन नहीं होता है। एक्चुअल एक्शन जब करोगे तो उसको बिहेवियर बोल देंगे, लेकिन आप कैसे एक्शन करने वाले हो, कैसी टेंडेंसी है, उसको बोलेंगे हम इसका बिहेवियरल कंपोनेंट। तो तीन कंपोनेंट हमारे एटीट्यूड के। फंक्शन की बात करेंगे, एटीट्यूड का क्या फंक्शन होता है, मतलब आपने पहले से दिमाग के अंदर में एक प्री डिस्पोजिशन बना के रखी हुई है कि कैसे आप विचार बना के रखे हुए हैं, उसका आपको क्या फ़ायदा होता है। तो फ़ायदे की बात करेंगे, इसमें चार मेन हमें फ़ायदे दिखेंगे या फंक्शन दिखेंगे जिनसे एटीट्यूड हमारे लिए काम करता है। तो एडजस्टमेंट, यूटिलिटेरियन, एडेप्टिव, तो ये तीनों शब्द का एक ही मतलब है कि आपको कोई फ़ायदा मिलना है। यूटिलिटेरियन थ्योरी हमने समझी कि आपने मैक्सिमाइज करना है अपनी हैप्पीनेस को, मतलब आपको अपना रिवॉर्ड मैक्सिमाइज करना है। अडेप्टिव मतलब किसी पर्टिकुलर सिचुएशन के अंदर आप जाते हो और वहाँ पे आपको अडेप्ट करना है, सिचुएशन के अनुसार आप अपने आप को ढालना है। या एडजस्टमेंट भी सेम वही चीज़ आ जाती है। तो एटीट्यूड हमें हेल्प करता है सिचुएशन के हिसाब से अपने को ढालने के लिए। हमें हर बार सोचने की आवश्यकता नहीं पड़ती कि हमें किस तरीके से एक्ट करना चाहिए। जो जिस तरीके का एटीट्यूड आपका चीज़ के प्रति बनेगा आपको ज़्यादा फेवरेबल लगेगी। जैसे it serves the utilitarian concept of maximising reward and minimising the punishment. We develop favourable attitude, हम फेवरेबल एटीट्यूड बनाते हैं जो चीज़ें हमें रिवॉर्ड देती हैं। तो एक बार हमने फेवरेबल एटीट्यूड बना दिया, हमें पता है वो रिवॉर्ड देंगी, और कुछ चीज़ों के प्रति हम अनफेवरेबल एटीट्यूड बनाएंगे जिनसे हमें पता है नुकसान हो सकता है। तो हम क्या करेंगे, सिर्फ जो हमारी फेवरेबल होगी उसके प्रति जाने की कोशिश करेंगे। मतलब हम अपनी यूटिलिटी, हम अपनी हैप्पीनेस को मैक्सिमाइज करते हैं अपने एटीट्यूड की सहायता, सहायता से। जैसे we favour, हम पॉलिटिकल पार्टी को फेवर करते हैं जो कि हमारा बेनिफिट होता है, जिससे जैसे कोई पॉलिटिकल पार्टी जीतेगी हमारा जो बेनिफिट होगा, अगर उनके मैनिफेस्टो में लिखा है कि आपको नौकरियां दी जाएंगी, आपको पेंशन मिलेगी, हम उनको वोट देने की कोशिश करेंगे, उनके प्रति हमारा फेवरेबल व्यू होगा, तो उनके प्रति जो एटीट्यूड होगा वो फेवरेबल बनेगा क्योंकि हमें उससे फ़ायदा हो रहा है। और अगर हम बिजनेस के अंदर हैं और जो पार्टी हमें बिजनेस के अंदर में सहायता देगी हम उनको वोट करने की कोशिश करेंगे। और बिजनेस के अंदर होंगे तो जैसे जो पार्टी टैक्सेस लो करने की बात करेगी हम उनको फ़ायदा देने की कोशिश करेंगे। तो बेसिकली हम जिन चीज़ों से हमें फ़ायदा होता है हम उनके प्रति फेवरेबल एटीट्यूड बनाते हैं, और वो एटीट्यूड आगे भी हमें गाइड करता रहता है कि इनसे आपको फ़ायदा हो रहा है तो आप इन इन्हीं के साथ में लगे रहो, और जिनसे आपको नेगेटिव कंसिक्वेंसेज मिल रहे हैं उन चीज़ों से आप दूर रहो। तो ये हमें हेल्प करता है एटीट्यूड। वैसे ही कोई लॉ वगैरह बना के रखा है जो हमें पनिशमेंट देगा तो हमें यहाँ पे एटीट्यूड से पता चल जाएगा, पर्सन का एटीट्यूड बन जाएगा लॉ के प्रति कि उस चीज़ के प्रति मैं कि अगर मैं ये करूँगा तो मुझे उसके लिए सज़ा मिल, मिलेगी। जैसे डॉरी की बात करेंगे, अगर वो लेंगे तो हमें उसके लिए सज़ा मिल सकती है। तो मतलब एक एटीट्यूड हमने क्रिएट कर दिया जो कि हमें अडेप्ट करने में हेल्प कर रहा है किसी पर्टिकुलर सिचुएशन के अनुसार। तो एक हमारा फंक्शन ये। सेकंड आता है ईगो डिफेंसिव फंक्शन। तो हमने एक सेल्फ इमेज क्रिएट करके रखी हुई है अपनी, हर पर्सन अपनी सेल्फ इमेज कर क्रिएट करके रखता है, एक सेल्फ एस्टीम क्रिएट करके रखता है, अपनी अपनी नज़रों के अंदर में अपनी एक इमेज क्रिएट करके रखा रखता है पर्सन। अब ईगो डिफेंसिव फंक्शन का क्या मतलब होता है? अगर मान लो आपने वो इमेज कायम करके नहीं रखी, जैसे आप सोचते हो कि आप इंटेलिजेंट पर्सन हो लेकिन आप प्रीलिम के अंदर फेल हो जाते हो, तो जो आपकी सेल्फ इमेज थी, जो आपने सोच के रखा हुआ था, जो इनडायरेक्ट वे के अंदर बनी थी सेल्फ इमेज, जो सोसाइटी ने आपकी इमेज बना के रखी थी, उसके अनुसार जो आपने अपना व्यू बनाया था कि मैं इंटेलिजेंट पर्सन हूँ, जब आप फेल हो गए तो आपको वहाँ पे कुछ ना कुछ ढूंढना पड़ेगा। मतलब अदरवाइज़ आप नहीं ढूंढोगे तो आपकी जो इमेज थी उसको ठेस पहुँचेगी और आपको गिल्ट फील होगी और गलत फीलिंग आएगी। तो एटीट्यूड आपको क्या हेल्प करता है? एटीट्यूड एक डिफेंस मैकेनिज्म की तरह काम करता है। Refer to holding that protect our self esteem and that justify action that make make us feel guilty. कोई एक्शन हमने लिए, अगर उनके कंसिक्वेंसेस से हमें गिल्ट फील होती है तो एटीट्यूड हमें प्रोटेक्ट करने का काम कर सकता है। जैसे आप फेल होते हो उसके बाद में आप क्या बोलोगे कि इस टाइम तो पेपर काफ़ी टफ आया था, 2018 का पेपर तो बहुत ज़्यादा टफ आया था और उसकी वजह से फेल हुआ। मतलब आपने क्या किया, अपनी जो सेल्फ एस्टीम थी उसको बचाने के लिए एक ईगो डिफेंसिव फंक्शन से आप चले गए कि मतलब रैशनलाइज करना शुरू कर दिया कि मैंने तो काफ़ी प्रिपरेशन की थी लेकिन थोड़ा पेपर टफ आया था, उसकी वजह से सभी बोल रहे हैं कि पेपर टफ आया था, तो आपने थोड़ा रैशनलाइज कर लिया। या आपका आप फेल हो जाते हो, पेपर ईजी आया था लेकिन आपका दोस्त भी फेल हो जाएगा, तो आप क्या करोगे, एक तरीके से अपने को सांत्वना देने के लिए, अपनी इमेज को बताने के लिए कि वो भी फेल हो गया, वो तो कितना इंटेलिजेंट था, तो मतलब एक तरीके से अपने को शांत करने के लिए ताकि आपको गिल्ट फील ना हो। जैसे हम समटाइम रेशनलाइज करते हैं कि हमारे फेलियर क्यों हम फेल हो गए, जैसा हमने एग्जाम्पल देखा। और वी डोंट वांट, और इसी के ईगो डिफेंस के चलते ही जैसे हमारा कोई अनफेवरेबल, हम किसी रिलीजन को फॉलो करते हैं तो हम उसके अनफेवरेबल व्यू नहीं देखना चाहते, क्योंकि हम नहीं चाहते जो हम चीज़ों को सोच के रखा हुआ है, जो हमने उसके प्रति एटीट्यूड बना के रखा हुआ है, जो हमने उसके प्रति व्यू पॉइंट बना के रखा है, उसको कोई चोट पहुँचाए, उससे हमारा, हमें गिल्ट की फीलिंग होगी कि मैं गलत चीज़ को फॉलो कर रहा हूँ, तो आप उसको जस्टिफाई करने की कोशिश करोगे। Second function of attitude. Third function, value expression function. Value expression function का मतलब आपने कोई वैल्यू को हेल्ड करके रखा है, उसको एक्सप्रेस करना है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के अंदर में। मतलब आपने कोई चीज़ को अपनी सेंटर कोर वैल्यू में रखा हुआ है। जैसे मान लो आप सोचते हो कि आप एक ऑनेस्ट पर्सन हो, आपने ऑनेस्टी को एज अ कोर वैल्यू रखा हुआ, तो आप क्या करोगे, आपके एटीट्यूड के अंदर ऑनेस्टी बस जाती है। अब आप उसको एक्सप्रेस करने की कोशिश करोगे, आप उसको जो है जहाँ भी आपको मौका मिलेगा अपनी ऑनेस्टी को शो करने की कोशिश करोगे और उससे आपको सोशल अप्रूवल भी मिलेगा और आप भी खुश रहोगे, बिकॉज आपका एटीट्यूड अगर ऑनेस्टी से मिलके बना हुआ है, ऑनेस्टी आपके एटीट्यूड का कंपोनेंट है, तो आपका बिहेवियर जब ऑनेस्ट होगा तो एटीट्यूड और हमारा बिहेवियर जब हमारे दोनों कनग्रुएंस में होते हैं, वो सामंजस्य के अंदर होते हैं, तो पर्सन जो होता है वो कंटेंट फील करता है, वो हैप्पी फील करता है। अगर ये अलग तरीके से बिहेव हो रहा है, बिहेवियर अलग है, एटीट्यूड अलग है, तो पर्सन को उससे गिल्ट फील होता है। तो हमारा एटीट्यूड वैल्यू एक्सप्रेशन फंक्शन की तरह काम करता है। ईगो डिफेंसिव एटीट्यूड के अंदर क्या होता है, ईगो डिफेंसिव एटीट्यूड प्रोटेक्ट करता है पर्सन की सेल्फ इमेज को, लेकिन वैल्यू एक्सप्रेसिव जो एटीट्यूड है वो प्रोटेक्ट नहीं कर रहा है हमें, वो क्या कर रहा है, हमने जो सेंट्रली हेल्ड वैल्यू होगी उसको और ज़्यादा निखारने की कोशिश कर रहा है। मान लो हम किसी रिलीजन को फॉलो करते हैं, जैसे मान लो हम इस्लाम को फॉलो करते हैं, तो हम क्या करेंगे, वैल्यू एक्सप्रेशन फ़ंक्शन में हमारा एटीट्यूड इसको और ज़्यादा डाइवर जो है एक्सप्रेस करने की कोशिश करेगा। जैसे हम जाएँगे मतलब प्रेयर वगैरह करने के लिए हम जाएँगे, हम मोहम्मद साहब की बुक्स वगैरह पढ़ेंगे, हम कुरान पढ़ेंगे, या मतलब हम कुछ और चीज़ें करके हम एक्सप्रेस करने की कोशिश करेंगे इसकी, इसके प्रति। तो वैल्यू एक्सप्रेशन फ़ंक्शन इसके द्वारा देखने को मिलता है। लास्ट फ़ंक्शन आता है नॉलेज फ़ंक्शन। हम एटीट्यूड फेवरेबल एटीट्यूड बनाएँगे किसी पर्टिकुलर चीज़ के प्रति, मतलब अगर हमें उससे कोई फ़ायदा होने वाला है या हम वर्ल्ड को अच्छे से अंडरस्टैंड कर पाएँगे, उससे हमें नॉलेज मिलेगी। जैसे मान लो आप सिविल सर्विस के अंदर जाना चाह रहे हो, तो सिविल सर्विस से क्या मिलेगा आपको? अच्छी प्रेस्टीज मिलेगी, अच्छी उसकी प्रिपरेशन के लिए अच्छी प्रेस्टीज, एक एक बार सेलेक्ट हो जाते हो, अच्छी आपको वहाँ पे सर्विसेज मिलेंगी, जो आपको पर्क्स मिलेंगी वो काफ़ी अच्छी होगी, सैलरी अच्छी होगी, पावर मिलेगी, प्रेस्टीज मिलेगी। तो ये सब चीज़ें मिलेंगी जो, जो आप क्या कर रहे हो, आप फर्स्ट वाला हमने क्या देखा, यूटिलिटेरियन एटीट्यूड का फंक्शन है यूटिलिटेरियन, तो आपका जो एटीट्यूड होगा वो सिविल सर्विस के प्रति फेवरेबल बन जाएगा, क्योंकि आपको उससे कोई बेनिफिट मिलने वाला है। और इस वाले जो हमारा नॉलेज फंक्शन है, इसकी अगर हम यूटिलिटेरियन से देखेंगे तो आपको कुछ फ़ायदा होने वाला है, तो आप उसके प्रति फेवरेबल एटीट्यूड बना के आगे की तरफ बढ़ोगे। लेकिन नॉलेज फंक्शन ऑफ एटीट्यूड के अंदर क्या होगा, आप सोचोगे कि वो तो ठीक बात है कि मुझे बेनिफिट मिलने वाला है, कोई फ्यूचर में मटीरियलिस्टिक चीज़ मिलेगी, लेकिन आप सोचोगे कि इसके अंदर में जो सिलेबस है, इसके अंदर इंटरनेशनल रिलेशन हम पढ़ रहे हैं, गवर्नेंस पढ़ेंगे, और इसमें डाइवर्स काइंड के हम जो सब्जेक्ट पढ़ने वाले हैं उनसे नॉलेज बूस्ट होगी और वो नॉलेज हमें हेल्प करेगी वर्ल्ड को अच्छे से अंडरस्टैंड करने के लिए। तो आप क्या करोगे, एक फेवरेबल एटीट्यूड बनाओगे नॉलेज गेन करने के लिए पर्टिकुलर सब्जेक्ट में। आप अपनी डिग्री के प्रति में एटीट्यूड बना सकते हो फेवरेबल एटीट्यूड, स्टडी के प्रति, प्रति फेवरेबल एटीट्यूड बना सकते हो। तो वो हमारा फंक्शन होता है knowledge function. Some attitude are useful because they help us to make the world more understandable, और वो हमें हेल्प करते हैं कि हमने जो वर्ल्ड के अंदर में इवेंट्स हो रहे हैं उनके साथ में कॉज अटैच करना कि क्यों वो इवेंट हो रहे हैं और उनके सॉल्यूशन वगैरह, मतलब वर्ल्ड को अच्छे से अंडरस्टैंड करने के लिए हम एटीट्यूड डेवलप कर लेते हैं उनके प्रति। जैसे सिविल सर्विस के लिए आपने नॉलेज एटीट्यूड अपनाया कि हमें नॉलेज गेन करनी है ताकि वर्ल्ड को अच्छे से अंडरस्टैंड कर पाएँ। तो ये हमारे चार मेन फंक्शन होते हैं एटीट्यूड के। ये आपको इसी टाइप से याद करने पड़ेंगे because syllabus के अंदर डायरेक्ट मेंशन है, इनमें कुछ भी चीज़ एक्स्ट्रा ऐड नहीं की हुई है, तो ये सब चीज़ें आपको देखनी पड़ेंगी। और आगे कुछ थ्योरीज भी आएंगी, वो भी आपको थोड़ा फोकस करना पड़ेगा। अब बात करते हैं एटीट्यूड बनता कैसे है। तो एटीट्यूड कैसे बनेगा, वैल्यू कैसे बनती है। हमने देखा मॉरल वैल्यू इनकलकेट कैसे होती हैं, तो हमने देखा उसमें क्या रोल होता है, रिलीजन का रोल होता है, सोसाइटी का रोल होता है, टीचर्स का रोल होता है, एजुकेशन इंस्टीट्यूशन का रोल होता है, फैमिली का रोल होता है। तो इसी तरीके से जैसे वैल्यू बनेगी, एटीट्यूड क्या है, एटीट्यूड भी कुछ वैल्यूज़ हैं जो कि हम एस्क्राइब कर रहे हैं पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट के लिए, स्पेसिफिक ऑब्जेक्ट के लिए। तो एटीट्यूड कैसे बनेगा, जैसे वैल्यू बनी वैसे ही एटीट्यूड बनेगा। एटीट्यूड भी बनेगा डिफरेंट फैक्टर के इन्फ्लुएंस के कारण, जैसे फैमिली का इन्फ्लुएंस, कल्चर का influence, religion, school, peer group, हमारे साथी, एजुकेशन, मीडिया, पर्सनल एक्सपीरियंस और कोई इन्फ्लुएंशियल पीपल जिनको हम फॉलो कर रहे हैं, उनके इन्फ्लुएंस के कारण क्या होगा, हमारा एटीट्यूड की फॉर्मेशन होगी। तो एटीट्यूड इन सब चीज़ों से मिलके बनेगा। अब एटीट्यूड जो है बनने के लिए कुछ थ्योरीज हैं कि एटीट्यूड कैसे किसी पर्सन का बनता है, तो उसके लिए हम कुछ थ्योरीज हैं उनके बारे में हमें देखना पड़ेगा। तो इसके अंदर में हमारी तीन मेन टाइप की थ्योरीज आती हैं कि एटीट्यूड बनता कैसे एक्चुअली। फैक्टर देख लिए, बनेगा इन्हीं से, इन फैक्टर से मिलके बनेगा, लेकिन बनेगा कैसे।
There are three distinct way in which attitude can be formed toward, यहाँ पे फॉर्म होगा, कैसे बनता है। सम इशू, किसी पर्टिकुलर इशू के प्रति कोई इवेंट होता है या कोई पर्सन या थिंग या स्टेट के प्रति, रिलीजन के प्रति, किसी भी चीज़ के प्रति में जो एटीट्यूड बनेगा उसके लिए हमारी डिफरेंट थ्योरीज हैं। जैसे फर्स्ट है mere exposure theory. Mere exposure theory क्या बोलती है कि सिर्फ एक्सपोजर होने से, बार बार किसी चीज़ को देखने से देखने से उस पर्सन का mere exposure effect is the tendency to develop more positive feeling toward the object and individual the more we expose to them. हम अच्छी फीलिंग डेवलप करेंगे उनके प्रति, जितने ज़्यादा हम ऑब्जेक्ट को देखेंगे उतनी ज़्यादा हम उनके प्रति फीलिंग अच्छी डेवलप करेंगे। जैसे मान लो आप इसका यूज़ कैसे करोगे, जैसे ये थ्योरी है, इनका यूज़ क्या करोगे, थ्योरीज का आप यूज़ ऐसे करोगे, मान लो आप एडमिनिस्ट्रेटर बन जाते हो और आपको स्वच्छ भारत अभियान को लॉन्च करने के लिए आपको केस स्टडी आती है कि स्वच्छ भारत अभियान को कैसे अच्छे से आप लोगों का बिहेवियर चेंज कर सकते हो। तो बिहेवियर क्या होता है, बिहेवियर एटीट्यूड की आउटकम है। तो आपको एटीट्यूड मेनली तो एटीट्यूड चेंज करना है, बिहेवियर तो आप ऐसे चेंज कर सकते हो कि उनको पनिशमेंट दे दोगे, आप ये काम नहीं करोगे, लेकिन अगर आप एटीट्यूड के ऊपर चोट करोगे तो आप उनके बिहेवियर को चेंज कर सकते हो। तो स्वच्छ भारत अभियान के लिए टॉयलेट हैं, उनका यूज़ करने के लिए आप उनको कैसे मोटिवेट कर सकते हो। तो मियर एक्सपोजर थ्योरी क्या बोलती है कि जैसे जैसे आप ज़्यादा एक्सपोज होते रहोगे चीज़ के प्रति, आपका एटीट्यूड उसके प्रति फेवरेबल बनता जाएगा। जैसे मान लो टॉयलेट को घर के अंदर में कंस्ट्रक्ट करने और उसका यूज़ करने के प्रति अनफेवरेबल एटीट्यूड है लोगों का, तो आप क्या करोगे, एडवर्टाइजमेंट के माध्यम से आप उनको बार बार एक्सपोजर करवाओगे, एक्सपोजर करवाओगे बार बार उसी चीज़ का, और लोग उसी को बार बार जो हमारा एडवर्टाइजमेंट होगी उसको देख देख के मियर एक्सपोजर से उनके एटीट्यूड के अंदर में चेंज आना शुरू होगा, उनका एटीट्यूड थोड़ा फेवरेबल बनने की, की तरफ आगे बढ़ेगा। तो ये थ्योरी बोलती कि हमें क्या करना पड़ेगा, हमें इंटरेक्शन की आवश्यकता नहीं है कि हमें एक्शन लेने की इंटरेक्शन की आवश्यकता नहीं है, आप उसको बार बार एक्सपोज करवाओगे तो वो जो है उससे सीख जाएगा, उसी चीज़ को बार बार देखेगा। जैसे हमारे पास में यहाँ पर अगर फैमिली की बात करेंगे, फैमिली में जो बच्चा होगा बार बार एक्सपोज होगा एक पर्टिकुलर एटीट्यूड के प्रति और उसी को वो फॉलो करने की कोशिश करेगा। तो फर्स्ट थ्योरी जिससे एटीट्यूड बनेगा वो होगी mere exposure theory. Second theory आएगी एसोसिएटिव लर्निंग। फर्स्ट थ्योरी में क्या था, ये आइसोलेशन, आइसोलेटिव लर्निंग थी, मतलब आपने क्या करना, किसी चीज़ को दिखाना, यहाँ पे पर्सन किसी चीज़ को दिखा रहा है, आपने, इन्होंने क्या बोला, आपने कोई एक्शन नहीं लेना इसके प्रति, या मतलब आपने डायरेक्ट उसके हाथ में कोई चीज़ दी हुई है, आपने सिर्फ एक्सपोजर दिखाना उसको कि वो देखेगा, बार बार देखेगा, या किसी और को यूज़ करते हुए देखा है स्वच्छ भारत अभियान में टॉयलेट को, वो मियर एक्सपोजर करेगा, उसकी आवश्यकता नहीं कि वो उससे एसोसिएट करे चीज़ से, वो उसको आइसोलेशन के अंदर में भी देखेगा तो भी उसके ऊपर इफेक्ट होगा। सेकंड थ्योरी क्या बोलती है, एसोसिएटिव, जिस चीज़ के प्रति हमें आपने किसी पर्सन को उसका एटीट्यूड या बिहेवियर में चेंज लेके आना है, उससे आप उसको एसोसिएट करके देखो, उससे आप उसको करवा के देखो, उसको ज़बरदस्ती करवाओ थोड़े टाइम के लिए। तो ये बोल रही एसोसिएटिव। इसमें दो टाइप की हमारे पास में कंडीशनिंग आती है, थ्योरीज आती हैं। फर्स्ट आएगी क्लासिकल कंडीशनिंग। कंडीशनिंग में मतलब कि आपने किसी पर्सन को किसी चीज़ को करने के लिए कंपेल करना, उसको कंडीशन कर देना कि ताकि वो उसी चीज़ को बार बार करे।
तो क्लासिकल कंडीशनिंग में क्या होगा, involve forming an attitude when a neutral stimulus is paired with the stimulus that is naturally evoke an emotional response. तो आपने क्या करना है, एक न्यूट्रल स्टिमुलस को आपने कोई दूसरे वाला जो हमारा रिस्पॉन्स होगा उसके साथ में जोड़ देना है। तो इसको फर्स्ट टाइम इस थ्योरी को दिया गया था हमारे पास पैवलोव के द्वारा। पैवलोव ने डॉग और बेल का एक्सपेरिमेंट किया। जैसा आपने सुना होगा ये पहले भी कि इसमें एक डॉग होगा, उसको खाना दिया जाएगा, उसको क्या किया जाएगा, उसको खाना मिलेगा किसी पर्टिकुलर टाइम के ऊपर, या मतलब उसको खाना नॉर्मल तरीके से खाना दिया जाता है डॉग को। लेकिन पैवलोव क्या करता है, वो एक बेल लगा देता है वहाँ पे, और जब वो बेल को बजाएगा उसके बाद में वो क्या करेगा, उसको खाना देगा। तो मतलब डॉग ने क्या किया, एक न्यूट्रल बेल का, बेल के बजने और उसको खाना मिलने से कोई रिलेशन नहीं है, लेकिन वो साथ साथ हो रहे हैं। तो उसने क्या किया डॉग ने, उसने सोचा जब बेल बजेगी तो मुझे खाना मिलेगा। तो अब वहाँ पे क्या होगा, जब भी बेल बजेगी, अब कुछ टाइम के लिए पैवलोव के द्वारा ये किया गया, और बाद में क्या हुआ, पहले पैवलोव जो था बेल बजाता था, उसके बाद उसको खाना देता था, बेल बजाएगा खाना देगा, बेल बजाएगा खाना देगा, तो उसकी कंडीशनिंग हो, कंडीशनिंग हो गई, क्लासिकल कंडीशनिंग। अब जब भी उसको बेल की आवाज़ सुनाई देगी तो कुत्ता जो होगा, हमारा डॉग जो होगा, उसके मुंह से पानी आना शुरू हो जाएगा, because उसको लगेगा उसको खाना मिलने वाला है। है ये न्यूट्रल रिस्पॉन्स, न्यूट्रल है, इसमें कुछ स्टिमुलस में बेल बजाने से किसको खाना मिलता है, लेकिन किसी पर्सन ने, उस डॉग ने क्या किया, एक रिलेशनशिप बना लिया इन दोनों के बीच में, और जब ऐसा होगा तो दूसरे को, दूसरे की उसको याद आएगी। अब इसका यूज़ कैसे करते हैं, जैसे एडवर्टाइजमेंट होती है, जैसे हमारी डेयरी मिल्क की एडवर्टाइजमेंट होती है, कुछ मीठा हो जाए तो जब आपको फेस्टिवल की चीज़ याद आएगी, फेस्टिवल के अंदर जाओगे तो एकदम आपके मुँह से निकलेगा, मतलब फेस्टिवल का डेयरी मिल्क से कोई रिलेशन नहीं है, लेकिन उन्होंने क्या किया, यहाँ पे कंडीशनिंग की आपकी कि एक चीज़ से दूसरी चीज़ को रिलेट कर दिया, तो जब भी आप उसको देखोगे तो आप दूसरी चीज़ के बारे में याद करोगे। अब इसको भी आप स्वच्छ भारत अभियान में किसी पर्टिकुलर एड से जोड़ सकते हो। जैसे मान लो एक कपल बैठा हुआ है और वहाँ पे उसके अंदर में जो वन पर्सन, कोई एक पर्सन कचरा अगर बाहर फेंकेगा और दूसरा उसको छोड़ के चला जाता है, तो एक जो हमारी यंग जनरेशन होगी उसको देख के इन्फ्लुएंस होगा उनका। कचरा फेंकने और ब्रेकअप के अंदर में कोई रिलेशनशिप नहीं होगा, लेकिन वो क्या करेंगे, उसको रिलेशनशिप जोड़ेंगे, और जब भी आप इस चीज़ की चीज़ों को देखेंगे या आप कचरा फेंकोगे तो आपको याद आएगी उस चीज़ के बारे में, मतलब वो आपको डायरेक्ट इनडायरेक्ट वे में किसी चीज़ से जोड़ के रख रहे हैं, और जैसे ही वो चीज़ आएगी तो आपको दूसरे के प्रति में, अ, मतलब स्वच्छ भारत अभियान में टॉयलेट की याद आएगी। तो एडवर्टाइजमेंट के थ्रू हम कंडीशन कर सकते हैं लोगों को सोचने के प्रति किसी दूसरी चीज़ के थ्रू। जैसे एडवर्टाइजमेंट में मोस्टली किया जाता है डिफरेंट हमारी, अ, जैसे ठंडा मतलब कोका कोला एंड अदर जो चीज़ें होती हैं उससे कंडीशन किया जाता है माइंड को, वैसे ही हम इसमें एटीट्यूड कंडीशन करेंगे लोगों को। सेकेंड कंडीशन आती है ओपेरेंट कंडीशन। इस कंडीशन में क्या होगा, इसमें आप कंडीशन नहीं करोगे किसी दूसरी चीज़ से उसको एसोसिएट करके, आप क्या करोगे, लर्न करवाओगे, दूसरे को लर्न करवाओगे, रीइंफोर्समेंट और पनिशमेंट। आप एक बिहेवियर को एनफोर्स करवाओगे, लोगों को बोलोगे आपको टॉयलेट यूज़ करना ही पड़ेगा, अदरवाइज अगर आप खुले के अंदर जाओगे तो आपको क्या कर, किया जाएगा, जैसे वो हमारा न्यूज़ सुनी होगी आपने कि लुंगी उठा के लेके जाते थे, उसके बाद में फ़ाइन पड़ता था, तो आप क्या करोगे, ओपेरेंट में पनिशमेंट दोगे, आप मजबूर करोगे उसको बिहेव करने में सर्टेन वे में।
यहाँ पे क्या है, एक आता है एटीट्यूड, एटीट्यूड से बनेगा उसका बिहेवियर। तो आप क्या करोगे, मजबूर करोगे उसको बिहेव करने के लिए और रीइंफोर्स करोगे, मतलब एक बार बिहेव नहीं करवाओगे, बार बार उससे बिहेव करवाओगे। और हमने क्या देखा, जब एटीट्यूड जो होगा पर्सन का और बिहेवियर अलग अलग होंगे तो पर्सन को डिस्कम्फर्ट फील होगा, उसको लगेगा कि ये तो गलत हो रहा है, क्योंकि उसका जो एटीट्यूड है वो मान नहीं रहा है, उसका बिहेवियर अलग है। तो वो उन दोनों को सामंजस्य में लाने की कोशिश करेगा कि वो हमारे सेम तरीके से वर्क करें, जो मैं सोचता हूँ वैसे ही मैं एक्ट करूँ। जब आप एक्शन उससे करवाओगे मजबूरी के अंदर में, तो वो क्या करेगा, थोड़े टाइम के बाद में अपने एटीट्यूड को चेंज करने की कोशिश करेगा, बिकॉज एक्शन तो ले ही रहा है, अब अनफेवरेबल तरीके से वर्क नहीं करेगा, अदरवाइज ये अफेक्ट करेगा उसकी इमोशनल जो, उसकी मेंटल जो कंस्ट्रक्ट होगा उसको अफेक्ट करेगा, वो पर्सन को, उसको डिस्कम्फर्ट फील होगा। ऐसी सिचुएशन में वो क्या करेगा, जब आप बार बार उससे बिहेव करवाओगे, अगर बिहेव नहीं करेगा तो पनिशमेंट का डर दिखाओगे, उसका एटीट्यूड धीरे धीरे चेंज हो जाएगा। तो ऐसे आप एटीट्यूड को चेंज भी कर सकते हो और ऐसे एटीट्यूड बनता भी है। अब बनता कैसे ऐसे एटीट्यूड हमारा, जैसे पनिशमेंट वगैरह बच्चों को पनिशमेंट दी जाती है किसी चीज़ के प्रति में, उनको रिवॉर्ड देते हैं किसी चीज़ के प्रति, तो आप ऐसे ही उनका बिहेवियर चेंज कर सकते हो। किसी को पॉजिटिव, अगर आप जैसे बच्चे को बोला जाता है आप ये करोगे तो आपको ऐसी चीज़ मिलेगी, वैसे ही अगर आप गलत करोगे तो आपको नेगेटिव कंसिक्वेंसेज झेलने पड़ेंगे उसके। तो इस तरीके से हम कंडीशन कर सकते हैं, इस तरीके से एटीट्यूड की फॉर्मेशन होती है और चेंज भी किया जा सकता है उसको। इमेजिन अ यंग मैन, एक यंग मैन को इमेजिन करो जो, जो जिसने स्मोकिंग स्टार्ट की, और जब भी वो स्मोकिंग सिगरेट वगैरह जलाएगा तो पीपल कंप्लेंट करेंगे, उसको चेस्टाइज करेंगे, उसको मतलब कोसेंगे, गलत कर रहा है वो, और उसको उनकी विसिनिटी जहाँ पे वो प्रेजेंट है उसको छोड़ने के बोलेंगे कि बाहर निकल जाए यहाँ से, यहाँ पे सिगरेट वगैरह अलाउ नहीं है। तो वो देखेगा नेगेटिव कंसिक्वेंस हो रहे हैं मेरे प्रति, तो वो अपने एटीट्यूड को बदलने की कोशिश करेगा, अपने बिहेवियर को बदलेगा, उसके बाद एटीट्यूड उसका चेंज हो जाएगा, ये तो गलत किया जा रहा है मेरे द्वारा। तो रिवॉर्ड एंड पनिशमेंट यूज़ की जा सकती है। एंड थर्ड हमारी थ्योरी आती है observational learning, observing the people around, अपने आसपास के लोगों को अराउंड ऑब्जर्व करना, उससे एटीट्यूड बनता है। जैसे आप स्कूल में ऑब्जर्व करोगे, आप रिलीजियस इंस्टीट्यूशन में जाओगे, वहाँ ऑब्जर्व करोगे लोग कैसे बिहेव कर रहे हैं, अपने फादर मदर को भी ऑब्जर्व करोगे। People also learn attitude by observing the people around them. When someone you admire, जब आप किसी को एडमायर करोगे और आप उसको ग्रेटली एस्पोजिज और वो सपोर्ट करेगा एक पर्टिकुलर एटीट्यूड को, तो आप भी मोर लाइकली डेवलप करोगे सेम बिलीफ। किसी को एडमायर करते हो आप उसकी तरफ देखोगे और ऑब्जर्व करके आप भी सोचोगे कि इस तरीके का बिलीफ आप भी बनाओगे, और बिलीफ किसका कंपोनेंट है, एटीट्यूड का। तो मतलब आपका एटीट्यूड उसकी वजह से फॉर्म चेंज होना शुरू हो जाएगा। जैसे children spend a great deal of time observing the attitude of their parents and उन्हीं की तरह वो एटीट्यूड शो करना शुरू कर देते हैं। तो ऐसे हम एटीट्यूड को लर्न करते हैं। अब देखते हैं वेरियस टाइप, कुछ एटीट्यूड के टाइप जिनके ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन आने के चांसेस हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे इनको। Thank you.